दोस्तों, इस वीडियो में आप सीखेंगे 100 बेसिक और रूटीन लाइफ में जो शॉर्ट सेंटेंसेस जो हम यूज करते हैं वो आप सीखने वाले हैं, जिसको सीखने के लिए किसी ग्रामर की या किसी नियम की जरूरत नहीं है। ये जिस जैसे बोले जाते हैं उसी तरह से बोले जाते हैं, इसके अंदर कुछ नियम कानून कुछ भी लगता नहीं है, ठीक है। तो इसकी प्रैक्टिस करना ही बहुत ही जरूरी होता है। अगर आप इंग्लिश बोलने की अभी शुरुआत कर रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छा वीडियो है, ठीक है। और इससे क्या होगा कि आप डेली रूटीन लाइफ में दोस्तों के साथ, अपने, अम, ऑफिस में, घर में और फोन, टेलीफोन पर कभी भी कहीं जो आप शॉर्ट शॉर्ट सेंटेंसेस जो आप बोलते हैं उससे जब आप अंग्रेजी में बोलने की शुरुआत करते हैं तो उससे क्या होता है कि आपकी प्रैक्टिस जो है अंग्रेजी बोलने की, जो भाव जो होता है अंदर से, वो अपने आप ही निकलने लगता है, ठीक है। एक उदाहरण देता हूं कि छोटे बच्चे को जब वो छोटा सा रहता है तभी हम उसे कहते हैं कि भाई बेटा मुंह खोल, खाना खाना, मुंह खोल, मुंह खोल। अब वो मुंह खोल बेटा ऐसा बोलने के बदले में अगर हम ये कहते हैं कि ओपन योर माउथ बेटा, ओपन योर माउथ बेटा, तो उसके दिमाग में पहले से ही हम अंग्रेजी घुसाते जाते हैं, ठीक है। तो ये छोटे छोटे जो सेंटेंसेस जो रहते हैं ये अगर उसके दिमाग में घुस जाते हैं तो बड़ी अंग्रेजी बोलने में ज्यादा तकलीफ पड़ने वाली नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, बड़ा मजा आने वाला है।
पहला सेंटेंस है मैं जीता या मैं जीत गया, इसे अंग्रेजी में कहेंगे आई वॉन, आई वॉन। दूसरा है बस काफ़ी है। अगर हम कहीं पर जाते हैं और कोई चीज़ हमें कोई बार बार दे रहा है तो हम उसे कहते हैं कि बस काफ़ी है, तो उसे अंग्रेजी में कहेंगे दैट्स इनफ, दैट्स इनफ। यह तो दिलचस्प है, इसे अंग्रेजी में कहेंगे दैट्स इंटरेस्टिंग, दैट्स इंटरेस्टिंग। मैं भी, मी टू, मी टू। यह आसान है, इट्स इजी, इट्स इजी। तुम थके हुए लग रहे हो, you look tired, you look tired. आपने क्या कहा, what did you say, what did you say. खरीद लो, buy it, buy it, buy it. मेरे Pronunciation पर भी ध्यान दीजिएगा, जैसा मैं बोलता हूं हम फास्ट इंग्लिश में इसी तरह से बोलते हैं, सीधे आगे जाओ, go right ahead, go right ahead. क्या आप समझें, डिड यू अंडरस्टैंड या डू यू अंडरस्टैंड। मुझे यह पसंद नहीं है, I don't like this, I don't like it, या फिर आई डोंट लाइक दिस भी बोल सकते हैं इसे, और आई डोंट लाइक इट भी बोल सकते हैं इसे, I don't like it, I don't like it, इस तरह से। मुझ पर विश्वास करो, बिलीव मी, बिलीव मी। क्या आप मेरे साथ आ रहे हैं, are you coming with me, are you coming with me, ऐसे। वह रास्ते में है, he is on his way, he is on his way. On the way नहीं आएगा, ऑन हिज वे आएगा, राइट। एक और, have another one, have another one.
आज तिथि क्या है, मतलब आज तारीख क्या है। What's the date today, what's the date today. मेरा इंतजार करना, wait for me, wait for me. मैं तैयार हूँ, I am ready, I am ready. मुझे बताओ, टेल मी, टेल मी। इसे टेल मी नहीं कहते, इसे टेल मी, इस तरह से। क्या हो रहा है, समस्या हो रही है, इसे कहेंगे व्हाट्स आगे लगा देंगे और उसके बाद तीन चार और है, जैसे कि going on, what's going on, what's happening, what's problem, what's the problem, इस तरह से इसे बोलेंगे। क्या आप सच कह रहे हैं, do you mean it, do you mean it. हम किसी से पूछ रहे हैं यह दूर है, इज इट फार, ऐसे बोलेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। मैं यह कर सकता हूँ, I can do it, I can do it. जितनी जल्दी हो सके, एज सून एज पॉसिबल। ये खास करके ये सेंटेंस जो है आप ईमेल्स में देखते होंगे, एज सून एज पॉसिबल। तुम गलत हो, you are wrong, you are wrong. यह यहाँ पास में है, it's near here, it's near here. अभी नहीं, नॉट येट। कल मिलते हैं, see you tomorrow, see you tomorrow. यहाँ बहुत सारे लोग हैं, यहाँ बहुत सारे लोग हैं, there are too many peoples here. मुझे पता था, I knew it, I knew it. मुझे आशा है, I hope so, I hope so. मैं ऊब गया हूँ, I bored, I am bored, I am bored. गति कम करो, मतलब स्पीड कम करो, स्लो डाउन, स्लो डाउन। क्या आप कुछ चाहते हैं? इसका मतलब ये हुआ कि कोई अगर हमारे घर पे मेहमान आया है और उसे हम खाना खिला रहे हैं, उसे खाना खिलाने के बाद भी अगर हमें पूछना है कि कुछ और चाहते हैं आप, तो डू यू वांट समथिंग, ऐसा करके बोलते हैं। मैं उसका दीवाना हूँ, I am crazy about her, I am crazy about her. मुझे यह मत बताओ, don't tell me that, don't tell me that. मुझे माफ़ कर दो, I am sorry, I am sorry. मैं इंतजार नहीं कर सकता, I can't wait, I can't wait. मुझे तुमसे नफरत करता हूँ, मैं तुमसे नफरत करता हूँ, I hate you, I hate you. ये सही है, दैट्स राइट, दैट्स राइट. यह आपकी बारी है, it's your turn, it's your turn.
क्या आपको यकीन है? Are you sure? Are you sure? Actually जब हम फास्ट इंग्लिश बोलते हैं तो ये आर है ना, उसको आर यू श्योर नहीं बोलते हैं, उसे आ करके छोड़ देते हैं। एक्चुअली र का उच्चारण जहां जहां पर भी आता है ना, वहां वहां पर अ अथवा य बोला जाता है। जैसे कि यहां पर हम आर की जगह पे आ, यू, श, श, आर यहां पर नहीं, श्योर नहीं बोलते उसे, are you sure, are you sure ऐसे बोलेंगे इसे, ठीक है। रूटीन लाइफ में जब आप बोलने लगेंगे तब आपके कंठ से ये अपने आप ही इसी तरह से निकलेगा, आर यू श्योर, इस तरह से। एक ही बात है, that's the same thing, that's the same thing. ऐसा होता है, दैट हैपन्स. किसी को हम बोलते हैं ना कि ऐसा तो होता रहता है, तो वहां पर हम बोलेंगे दैट्स हैपन्ड. तुम कहाँ जा रहे हो? Where are you going, where are you going? बिल्कुल नहीं, एब्सोल्युटली नॉट. इसकी खुशबू अच्छी है, it smells good, it smells good. इसके बारे में सोचो, think about it, think about it. आपका मिजाज खराब है, मतलब कि आपका मूड खराब है, you are in a bad mood, you are in a bad mood. मुझे इसकी आदत है, I am used to it. मैं उसके साथ बोलना चाहता हूँ, I want to speak with him, या फिर I want to speak with her. इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, it doesn't matter, it doesn't matter. वह कहाँ है? Where is he, where is he. आपकी यात्रा शुभ हो, हैव अ गुड ट्रिप, या फिर इसे हम ऐसा कह सकते हैं हैप्पी जर्नी। तुम्हारी याद आएगी, I will miss you, I will miss you. मुझे यह मिला, I found it, I found it. मुझे हाथ दो, give me a hand, give me a hand. सब ठीक है, इट्स ऑल राइट। वो एक दूसरे को पसंद करते हैं, they like each other, they like each other. उसके पास समय नहीं है, he doesn't have a time, he doesn't have a time. बहुत बुरा, टू बैड, टू बैड। यह मजाकिया है, इट्स फनी, इट्स फनी. तुम पागल हो, you are crazy, you are crazy. क्या आप यह चाहते हैं? Do you want it, do you want it. यह कठिन नहीं है, it's not difficult, it's not difficult. मेरे पास समय नहीं है, I don't have a time. यह नामुमकिन है, इट्स इम्पॉसिबल, इट्स इम्पॉसिबल.
मुझे मज़ा आ रहा है। I am having fun, I am having fun. सही से करो। Do it right, do it right. बधाई हो। कॉन्ग्रेचुलेशंस, कॉन्ग्रेचुलेशंस। यह सच है। It's true या फिर दैट्स ट्रू। मेरे साथ आओ। Come with me, come with me. मैं जा रहा हूँ। I am going या फिर I am leaving, I am leaving. दोस्तों से अगर बिछड़ रहे हों, रात के समय पर हम बैठे हैं दोस्तों के साथ और वहाँ से अब हम बिछड़ रहे हैं, तो हमें यह कहना चाहिए I am leaving, I am leaving. कल मुझे फ़ोन करो। Call me tomorrow, call me tomorrow. मैं व्यस्त हूँ। I am busy, I am busy. कितना? How much. किसी से भाव पूछना हो, किसी चीज़ का प्राइस पूछना हो तो ऐसा बोल सकते, तो इसी तरह से पूछते हैं हाउ मच. मुझे ऐसा नहीं लगता। I don't think so, I don't think so. यह बहुत स्मार्ट है या वह बहुत स्मार्ट है। She is so smart, she is so smart. मुझे मिल गया। I have got it, I have got it. यह मत करो। Don't do it, don't do it. हम बस पहुंच गए हैं। We are almost there, we are almost there. तुम हमेशा सही हो। You are always right, you are always right. यह कुछ भी नहीं है। It's nothing, it's nothing. मैंने गौर किया। I notice that, I notice that. यह अच्छा है। It's good, it's good. आराम करें। Relax, relax. आप में सब्र नहीं है या फिर इसे ऐसा कह सकते हैं आप बेसब्र हैं। You are impatient, you are impatient. तुमने मुझे चौंका दिया। You surprise me, you surprise me. वह मेरी सबसे अच्छी दोस्त है। She is my best friend या फिर he is my best friend. वाह, वाओ। यह अलग है। It's different, it's different. यह जाहिर है। It's obvious, it's obvious. मुझे ऐसा लगता है। I think so, I think so. समझा या फिर मैं समझा। आई सी, यानी इसको ऐसे बोला समझा ऐसा।
तुम झूठ बोल रही हो या रहा हो। You are lying, you are lying. क्या तुमने पूरा कर लिया? Have you finished it या फिर हैव यू फिनिश्ड. मैं किसी को नहीं जानता। I don't know anybody, I don't know anybody. तुम क्या सोचते हो? अपने विचार बताओ। What do you think, what do you think. आपका दिन शुभ हो। Have a nice day, have a nice day.
दोस्तों यहाँ पर हमारे हंड्रेड सेंटेंस कंप्लीट होते हैं।